नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel sunshine softnet में। आज हम लोग इस video में बात करने वाले हैं कि पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में अपना Mpin को किस तरह से जो है रिसेट कर सकते हैं। कई लोगों की समस्या आ रही थी कि उनका जो है ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन जो है वहाँ पर शो हो रहा है। जब वो रजिस्टर करने के लिए mobile number डाल रहे हैं तो वहाँ पर लिख रहा है पहले से ये mobile number registered है, लेकिन उनको अपना Mpin ही नहीं मालूम है। तो बेसिकली अगर आपने अपना रजिस्ट्रेशन खुद से नहीं किया है तो ये जो रजिस्ट्रेशन है वो आपके अपने परियोजना के स्तर से किया गया है और कुछ ही दिनों में जो है आपको अपने परियोजना से जो है Mpin भी प्रोवाइड की जाएगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप खुद से जो है उसको Mpin को रिसेट कर सके तो आप जो है इस video को जो है पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस video में हम लोग बताएंगे कि आप खुद से अपने Mpin को फिर से किस तरह से रिसेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में, और poshan tracker application के अंदर जाने के बाद जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्टर है, रजिस्टर पर क्लिक करना है और आप यहाँ पर अपना mobile number registration करने के लिए जो है डालेंगे, जो आपका ओरिजिनल mobile number होगा जो आपने परियोजना में दे रखा है उसी mobile number को यहाँ पर डालना है। Mobile number डालने के बाद जो है आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर शो हो रहा है this mobile number has already been registered. इसका मतलब होता है कि ये mobile number पहले से रजिस्टर्ड हो चुका है, अब इसका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा दोबारा से। लेकिन अगर आपको इसका Mpin नहीं मालूम है तो फिर आप जो है अपने पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में login नहीं हो पाइएगा। यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है कि अपना Mpin को रिसेट करना है। Mpin reset करने के लिए आपको जो है वापस login के पेज पर जाना होगा, login to your account. यहाँ पर देखिए लिख रहा है फॉरगॉट Mpin, यानी कि इसका मतलब होता है कि अपना जो Mpin आप भूल चुके हैं, ठीक है। अगर कोई भी इंसान जो है, कोई भी aaganwadi sevika अपना Mpin यानी कि मोबाइल पिन भूल गई है तो यहाँ पर आप फॉरगॉट Mpin पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर आपको अपना mobile number डालना है, जो mobile number से आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। Mobile number आपको डालने के बाद जो है यहाँ पर रिसेट Mpin का जो रेड कलर का बटन है इसके ऊपर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर जो है इंटर OTP मांग रहा है, OTP has been sent to your mobile number. चार मिनट पचपन सेकंड यानी कि कुल मिलाकर पाँच मिनट का यहाँ पर टाइम दिया गया है। पाँच मिनट के अंदर जो है OTP आपके mobile number पर जाएगा। पहले क्या हो रहा था कि जो जब आप Mpin reset करते थे तो Mpin आपके mobile number पर नहीं जा रहा था, तो वो जो OTP नहीं जा रहा था आपके mobile number पर, वो समस्या अब समाप्त हो चुकी है। आप जब भी इसको ट्राई कीजिएगा तो OTP आपके mobile number पर जाएगा। आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर यहाँ पर जो है हमारे पास जो है ए एक्स लॉकर की तरफ से जो है Mpin आ चुका है और यहाँ पे कह रहा है your forgot M PIN O T P is eight one nine seven valid for five minute, for security reason do not share O T P with any one. यहाँ पर देखिए हमें जो है फॉरगॉट Mpin का जो OTP मिल चुका है। ये OTP आपको यहाँ पर इंटर OTP है इसमें डालना है। जैसे यहाँ पर हमें OTP प्राप्त हुआ है एट वन नाइन सेवन, हमें यहाँ पर दर्ज करना है एट वन नाइन सेवन। जैसे ही हमने OTP दर्ज किया है यहाँ पर रिसेट Mpin है, इसके ऊपर क्लिक करना है। रेड कलर का बटन है रिसेट Mpin, इसके ऊपर क्लिक करेंगे।
अब देखिए यहाँ पर जो है सेट Mpin का जो है ऑप्शन खुल गया। जैसे हमने ओटीपी डाला, अगला पेज में जो है हमें सेट Mpin का ऑप्शन खुला। यहाँ पर आपको जो है नया Mpin आपको यहाँ पर दर्ज करना है। कोई भी नया Mpin आप दर्ज कर सकते हैं, one two three four, four five six seven, जो भी आप याद रख सके उसको आप जो है यहाँ पर Mpin जो है इंटर Mpin पर क्लिक करके, जैसे हम लोग यहाँ पर क्लिक करते हैं वन टू थ्री फोर, तो हमने वन टू थ्री फोर इसका Mpin सेट किया है। अब हमें नीचे कन्फर्म Mpin, इस Mpin को दोबारा से हमें दर्ज करना है। जो हमने ऊपर में दर्ज किया है वन टू थ्री फोर, इसी को हमको जो है नीचे दर्ज करना है वन टू थ्री फोर। जब हम लोग जो है Mpin को कंफर्म कर देंगे उसके बाद हमें जो है सबमिट का बटन है इसके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही हम लोग सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे हमारा जो Mpin है वो रिसेट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए हमारा Mpin जो है रिसेट हो चुका है। अब हमें जो है अपना mobile number को जो है दर्ज करना है। यहाँ पर जो हमने Mpin अभी रिसेट किया है सेम Mpin को यहाँ पर हमको दर्ज करना है। Mpin दर्ज करने के बाद जो है आपको login के बटन पर क्लिक करना है। अब देखिए हम लोग जो है यहाँ पर login हो चुके हैं। ऊपर में जो है aaganwadi sevika का जो है यहाँ पर नाम शो हो रहा है, इसका मतलब है कि ये ओरिजिनल अकाउंट है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको कोई भी चीज़ में दिक्कत होती है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जो है कमेंट के द्वारा जो है बता सकते हैं। कोई भी सवाल हो या सुझाव है तो वो हमें कमेंट सेक्शन के अंदर दे सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उस पर क्लिक कीजिएगा। बगल में बेल आइकन होगा, उसको ऑल पे क्लिक कीजिएगा, जिससे हम जब भी कोई भी नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you for watching this video. मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।